सभी दर्शक भाई बहनों को नमस्कार, जय श्री कृष्ण, प्रणाम। आइए आज हम मंगल के उपायों की चर्चा करेंगे। आपका मंगल किस खाने में बैठा हुआ है, किस भाव में बैठा हुआ है, किस घर में बैठा हुआ है, क्या प्रतिफल देता है, पहले फलादेश जानिए। फलादेश अच्छा है या बुरा, ये भी जानिए। और साथ में देंगे आपको ऐसे अलौकिक उपाय जो बिल्कुल प्रयोग किए हुए हैं। अब शुभ है तो और शुभता का उपाय क्या है, अशुभ है तो उसे शुभ कैसे किया जा सकता है। बस यही लक्ष्य है आज के इस वीडियो का। और अधिक चर्चा न करते हुए सिर्फ इतना कहूंगा कि ये उपाय वो हैं जिनको बहुत बार प्रयोग किया जा चुका है। बिल्कुल किसी भी प्रकार का इसमें कोई फ्रॉड नहीं है, अतिशयोक्ति नहीं है, जो है रियलिटी है। सो अगर आपको यकीन है, विश्वास है, आप वीडियो लगातार देखते हैं तो आप निश्चित ही चैनल पर ट्रस्ट करते हैं। सो हम आपका ट्रस्ट बिगाड़ते नहीं हैं, आपके ट्रस्ट को और इंटरेस्टेड बनाने के लिए हर उपचार, हर प्रयोग, हर विभाग आपके साथ बांटते हैं। यहां हमने एक चार्ट लिया हुआ है। इस चार्ट में कोई लग्न नहीं बैठाया क्योंकि हमें लग्न से मतलब नहीं। आपका लग्न क्या है यह आपने देखना है। मैंने सिर्फ इतना बताना है, अगर पहले घर में मंगल है तो उसका क्या प्रतिफल होगा। सो हम पहले घर में मंगल बिठा देते हैं। यहां पर केवल कोई राशि नहीं, ठीक है। हम पहले लग्न की चर्चा करेंगे। यदि आपका मंगल लग्न में है और उसका प्रतिफल जानना है तो कैसा होगा। मंगल लग्न में होकर यदि शुभ होगा तो जातक को महत्वाकांक्षी बनाता है, अच्छी अभिलाषाओं वाला बनाता है, उग्र प्रकार प्रकृति लेकिन प्रतापी, शक्तिशाली, सामर्थ्यवान पुरुष बनाता है। मंगल भाई का कारक है, मंगल पुरुष पुरुषार्थ का कारक है, पुरुषत्व का कारक है। इसलिए अगर मंगल आपका लग्न में है, निश्चित ही आपके पास पराक्रम, बल, पुरुषार्थ होगा। बुरा होने पर आप लड़ाई झगड़े में बहुत आगे रहेंगे, चोट चपेट आपको लगेगी, माथे पे निशान होगा, फेस पर निशान होगा। अच्छा होगा तो भी निशान होगा, लेकिन तब थोड़ा हल्का होगा। अब यदि लग्न में मंगल शुभ करेगा तो पहली बात आपको निरोगी रखेगा, उच्च आकांक्षावादी रखेगा, सम्मानित व्यक्ति, युद्ध आदि कार्यों में यदि आप लगे हुए हैं, आर्मी वगैरह में हैं, तो आप यशस्वी होंगे। ऐसे व्यक्ति के बत्तीस दांत होते हैं जिसका मंगल लग्न में हो और शुभ हो तो। दीर्घायु होता है, महाधनवान होता है। ऐसा व्यक्ति प्रायः यात्राओं का शौकीन भी होता है। निर्भीक, निडर ऐसा व्यक्ति होता है। मंगल की शुभता को बढ़ाने के लिए हम वीडियो के अंत में उपाय बताएँगे। अगर जन्म कुंडली में यही मंगल लग्न में बैठ करके बुरा प्रतिफल दे तो क्या करेगा? आपको ये देखना है कि हमारे साथ मंगल अच्छा कर रहा है या बुरा कर रहा है। तो यदि बुरा कर रहा है तो हम अब बुरा परिणाम आपको बताने जा रहे हैं। स्त्री की आयु छोटी कर देगा मंगल लग्न में। स्त्री से कलह, क्लेश, आपसी झंझट झगड़ा करवा देगा। क्रोधी व्यक्ति को निर्दयी बना देगा, हिंसक बना देगा, धन का नाश करवाएगा, बने बनाए को काम, बने बनाए काम को बिगाड़ने वाला होगा। परिवार बड़े बुजुर्गों के लिए मंगल लग्न में बैठा होगा तो अशुभ होगा, दुर्घटनाएँ करवाएगा, एक्सीडेंट करवाएगा। ऐसा व्यक्ति कृतघ्नि होगा, जो किसी के उपकार का बदला ना चुकाए उसे कृतघ्न कहते हैं। आलसी होगा और आंख का रोगी होगा। अशुभ मंगल के अनिष्ट निवारण के लिए वीडियो के लास्ट में हम आपको उपाय बताएंगे। ये मंगल लग्न में अच्छे बुरे फल दोनों मैंने आपको <coughs> सामने बताए। मंगल दूसरे घर में अगर है तो दूसरा घर मंगल, यदि आपका दूसरे घर में मंगल बैठा है, दूसरा घर धन भाव है, वाणी है, विद्या भी है प्रारंभिक, दूसरा घर कुटुंब है, दूसरा घर दायां नेत्र है। जब मंगल दूसरे घर में बैठेगा शुभ होने पर, तो घर में निरंतर मंगल मंगल होगा, शुभ होगा। और मंगल यहां बैठ करके भाई से सुख प्रदान करवाएगा। मंगल यहां बैठ करके जातक को दृढ़ निश्चयी बनाएगा। लोहे, लकड़ी, मशीनरी, केमिकल आदि से धन का लाभ प्राप्त करवाएगा मंगल।
बुद्धिमान होगा जातक और नए यंत्रों का आविष्कारक होगा, क्योंकि मंगल आविष्कार भी करवाता है यांत्रिकी क्षेत्रों में। मंगल यदि शुभ है तो धन की वृद्धि, परिवार में, कुटुंब में सब चीजों की वृद्धि करेगा। अशुभ मंगल यदि होगा तो क्या करेगा दूसरे घर में? दोनों के उपाय बाद में बताएंगे, जैसा कि हम पिछले वीडियो में लगातार आपको उपाय बताते आ रहे हैं। ये श्रृंखला हमारी जो चल रही है उपायों की चल रही है। अगर मंगल दूसरे घर में अशुभ होगा तो पढ़ाई खत्म हो जाएगी, बिजनेस में हानि होगी, धन का व्यर्थ खर्च होगा, स्त्री की आयु कम हो जाएगी, क्योंकि दूसरा स्थान स्त्री की आयु भी है, और अजीबोगरीब दांत हो जाएंगे। जातक की लड़ाई झगड़े में अचानक मृत्यु भी होती है। अशुभ मंगल की विनष्टता को नष्ट करने के लिए उपाय हम लास्ट में बताएंगे। मंगल तीसरे घर में, तीसरा घर बल, पराक्रम, पुरुषार्थ, उत्साह छोटे भाई बहनों का है। शुभ मंगल तीसरे घर में होगा तो बड़ा निश्चय वाला व्यक्ति होगा, जो ठान लेगा करके छोड़ेगा, इसलिए धनवान भी होगा, शत्रुओं पर विजय भी प्राप्त करवाएगा, चुनाव इत्यादि में जीत करवाएगा। ऐसा व्यक्ति भाइयों में बड़ा होता है और भाइयों का पोषक होता है। ऐसे व्यक्ति की स्त्री अमीर घराने से संबंध रखती है और जातक के विवाह के बाद उसके ससुराल पक्ष के भाग्य की वृद्धि यानी भाग्य का उदय होता है। यदि मंगल शुभ है तो ये फल होगा और शुभता का जो प्रभाव बढ़ाने के लिए लास्ट में, वीडियो के लास्ट में आपको हम उपाय बताएंगे। चलते हैं अशुभ अगर मंगल है तीसरे घर में, तीसरे घर में भाई की अचानक मृत्यु की सूचना देता है अगर तीसरे घर में मंगल अशुभ है तो। और आत्महत्या जैसी प्रवृत्ति बनाता है तीसरे घर का मंगल। जातक में क्रोध उन्माद आएगा, आत्मघात जैसी प्रवृत्ति बनाएगा, ऐसा देखा गया है। ऐसा व्यक्ति धोखेबाज होता है जब तीसरे घर का मंगल अशुभ हो तो। एक प्रकार का फुकरा कह सकते हैं, बड़ी बड़ी बातें करने वाला होगा, डींगे हाँकने वाला होगा, ब्लड इन्फेक्शन होगा, रक्त विकार होगा इस व्यक्ति को तीसरे घर में मंगल जब अशुभ होगा तो। संतान कम होगी, जातक धनहीन भी होगा और अगर कोई झगड़ा मुकदमा चलता होगा तो उससे ये हार करवाएगा तीसरे घर का मंगल अशुभ होगा तो। ये हो गया तीसरे घर का मंगल अशुभ का फल। चौथे घर में मंगल, ये चौथा घर माँ का घर है, वाहन का घर है, जमीन जायदाद का घर है। चौथा घर वाहन का घर है। यदि मंगल शुभ होगा चौथे घर में तो वाहन, जमीन जायदाद, जिम्मेदारी के काम करवाने वाला जातक पिता के लिए शुभ होगा, माँ के लिए शुभ होगा। हालांकि मंगल चतुर्थ में होता है ना तो मंगलिक हो जाता है। जातक लग्न में मंगल हो तो, चौथे में हो तो, सप्तम अष्टम द्वादश में हो तो मंगलिक हो जाता है। चौथे घर में मंगल होने पर जातक निडर होगा, वाहन युक्त होगा, दिलेर होगा, न्यायप्रिय होगा, न्यायकर्ता भी होगा, सच्चा होगा, जो कहेगा सत्य बोलेगा, दूसरों का हित करने वाला जातक होगा। ट्रांसपोर्ट के काम से ऐसे मंगल व्यक्तियों को लाभ दिलवाते हैं, धन प्राप्त करवाते हैं। जातक को पैतृक धन संपत्ति प्राप्त होगी, मंगल शुभ होगा तो। किसी संबंधी की संपत्ति ऐसे व्यक्ति को मिलती है, या फिर गड़ा हुआ धन चौथे घर में मंगल शुभ होने पर दिलाता है। मंगल की शुभता यदि नहीं है तो कैसे शुभ करें, उपाय बाद में बताएंगे। अब अशुभ अगर मंगल चौथे घर में है तो क्या फल होगा? जातक का स्वभाव कठोर होगा, मां के लिए हैवी हो जाएगा, पिता से नहीं बनेगी, पिता का विरोधी हो जाएगा, मां को दुख देने वाला हो जाएगा, हाथ भी उठाने वाला हो जाएगा, कामी हो जाएगा ऐसा व्यक्ति। माता की आयु को नष्ट करेगा, स्त्री से झगड़ा, कलेश, मारपीट, स्त्री को पीटने वाला होगा जातक, और झगड़े में धन का विनाश होगा। नानी सास, नानी और सास का विरोधी जातक दूसरे की नौकरी करने वाला परतंत्र होगा। दूसरों को नसीहत देगा लेकिन खुद अपनी गलतियों की नसीहत नहीं सीखेगा। चोरी या आग से इस व्यक्ति का धन नष्ट होता है। यदि चौथे घर में मंगल अशुभ है तो बाकायदे हमने आपके सामने जो रखा है, एक एक पॉइंट नोट करके रखा है कि आपको कहीं भूल करके आ, मैं विषय भूल करके उपाय ना बता पाऊं। चतुर्थ का मंगल शुभ और अशुभ, इन परिणामों के बाद पंचम में मंगल अगर होगा तो जातक को क्या देगा? आपके साथ ऐसी घटनाएं घट रही होंगी, समझ लेना कि आपका मंगल शुभ या अशुभ है। पंचम घर पुत्र का है, विद्या का है, आंतरिक शक्तियों का है, पेट का है। पंचम घर लॉटरी, जुआ, सट्टा इत्यादि का भी है, प्रेम का भी यह घर है।
जब पंचम घर में मंगल शुभ बैठा होगा तो शरीर में गठन वठन सुगठित बनाएगा, व्यायाम करने वाला प्राणायामी व्यक्ति होगा और पहलवान होगा, उत्तम खिलाड़ी भी होगा। अगर एक खेल कूद में देखा जाए तो स्त्री का सुख शुभ होगा, बड़े साले बड़ी सालियों का सुख होगा, बेटा पोता इन सबसे लाभ होगा मंगल पंचम में होगा तो। और जातक एक अच्छा डॉक्टर अथवा वैद्य भी होता है पंचम में मंगल होने पर। यदि मंगल शुभ है तो, अशुभ है तो उसका परिणाम ठीक विपरीत, जैसे पहली संतान नष्ट हो जाएगी मंगल पंचम होगा तो। आठ का का आठ का अंक जो है उसके लिए अशुभ होगा, षड्यंत्रकारी होगा, फौजदारी मुकदमे में सजा प्राप्त होगी, अशुभ होगा तो। सट्टे दड़े में इस व्यक्ति को लगातार हानि करवाएगा मंगल। दूसरे की स्त्रियों में अनुराग आसक्त करवाएगा, पुत्रों से आपसी कलह मारपीट की नौबत आएगी। यदि जातक स्त्री है तो बच्चा उसको ऑपरेशन से ही होगा। ये अशुभ मंगल के लक्षण हैं। तो उपाय हम बाद में वीडियो के लास्ट में बताएंगे। मंगल छठे घर में, छठा घर रोग ऋण शत्रु, एक दो तीन चार पांच छह, छठा घर रोग ऋण शत्रु। जब छठे घर में मंगल शुभ होगा तो ऐसा व्यक्ति अपने शत्रुओं पर प्रबल पराक्रमी होगा, किसी से पीछे पीठ हटा करके नहीं भागता ऐसा व्यक्ति, और राजनीति में सफल होगा। लिहाजा दुश्मनों पर यह अपना मुकाबला करके कब्जा करता है, चुनाव इत्यादि में ये व्यक्ति जीतता है। ऐसा व्यक्ति एक अच्छा लेखक भी होता है, निर्भीक रिपोर्टर भी हो सकता है, ठीक है, और दीर्घजीवी जातक होगा, ऐसा नहीं है। लिहाजा संगीत विद्या इसके लिए बहुत एंजॉय के लायक होगी, ये संगीत में रुचि रखेगा। और छठे भाव का मंगल शुभ नहीं है तो शुभता के लिए हम चर्चा करेंगे, पर पहले बता दें कि मंगल छठे घर में जब बैठेगा तो अशुभ क्या करेगा। दुर्घटना, क्योंकि मंगल की दृष्टि जहां जहां जाएगी वहां वहां दुर्घटना का कारण बनेगी। बड़े भाई के लिए, चाचा ताया के लिए, जातक स्वयं के लिए बहुत हैवी होगा, चोट मोच लगेगी, कम पुत्र होंगे, बुखार, ज्वर का रोगी, पालतू पशुओं के पालन में ऐसे व्यक्ति को हानि होती है। गाय, भैंस कई लोग दुधारू पालते हैं दूध इत्यादि का बिज़नेस के लिए तो वो भी लाभ नहीं होता, व्यापार में हानि हो जाती है और सभी कार्यों में ऐसा व्यक्ति जातक लापरवाह और मुकदमे इत्यादि में धन का नाशक होता है। यदि ऐसा है तो समझ लेना आपका मंगल छठे घर में बैठ करके अशुभ परिणाम देता है और अशुभ परिणाम का उपाय क्या है मैं आगे चर्चा करूँगा। चलते हैं सातवें घर में। सातवें घर का मंगल पत्नी यदि जीवन साथी के घर में मंगल होना यदि शुभ है तो जातक को गणितज्ञ बनाएगा, धर्महीन नहीं धर्मवान बनाएगा, बहुत ज़्यादा भाई बंधुओं वाला जातक होगा, इस व्यक्ति की प्रत्येक इच्छा इसके इशारे पर पूरी होगी, दूसरों का हितैषी होगा जातक, यदि मंगल सप्तम में बैठा होगा शुभ तो जातक व्यापार में लाभ प्राप्त करेगा, सफल राजनीतिज्ञ भी जातक होगा, जातक का स्वाभिमानी स्त्री के साथ, वीर स्त्री के साथ विवाह होगा। मंगल की शुभता के लिए चर्चा आगे करेंगे, लेकिन अशुभ मंगल सातवें घर में क्या परिणाम देगा यह भी जान लीजिए। अशुभ मंगल जातक के पत्नी के साथ ही मनमुटाव करवाएगा, डिवोर्स का केस करवा देना और मुकदमे में हानि, दूसरे की स्त्रियों से इसका लगाव, भोग आकर्षण, बवासीर का रोगी, दुखी और पत्नी की आयु का नष्ट करने वाला जातक होता है और प्रायः दो विवाह जातक के सप्तम स्थान पर मंगल अशुभ होने पर होते हैं। बहन विधवा जल्दी हो जाती है, विधवा बहन वाला जब मंगल अशुभ होगा सातवें घर में तो विधवा साले के साथ इस व्यक्ति के अवैध संबंध हो जाते हैं, अवैध संबंध कायम करने वाला ऐसे जातक देखे गए हैं। यदि मंगल अशुभ है तो ये परिणाम होंगे और इसकी शुभता को, अशुभता को नष्ट करने के लिए हम अगले विषय में चर्चा करेंगे मंगल अष्टम स्थान पर। अष्टम स्थान का मंगल भी जातक को मंगलिक बनाता है। अष्टम स्थान से मंगल एक तो बड़े भाई बहनों को देखता है, दूसरा कौटुंबिक मतभेद करवाता है, सातवें घर, सातवें दृष्टि से धन भाव को देखेगा, आठवें भाव से, आठवीं दृष्टि से छोटे भाई बहनों के घर को देखेगा, कंधे को देखेगा। शुभ मंगल भुजाबल शक्ति सामर्थ्य भाइयों का बल प्राप्त करवाएगा। जातक को न्यायप्रिय, मेहनती, हिम्मती, दुश्मनों पर भारी पड़ने वाला जातक होगा और संघर्ष मय जीवन होने पर भी सफलता, बाधाओं को हंसते हंसते पार करने वाला जातक होता है। इस व्यक्ति को लोह पुरुष कहा जा सकता है अष्टम मंगल अच्छा होने पर। और ऐसा व्यक्ति संभोग के समय स्त्री की तृप्ति करने वाला जातक होता है, यानी कि भोग में स्त्री को परास्त करने की क्षमता वाला होता है। किसी रिश्तेदार की मृत्यु के बाद प्रायः ऐसे व्यक्ति को उसकी संपत्ति भी प्राप्त होती है। ऐसा जातक मैंने देखा है। मंगल की शुभता यह सब फल देगी, लेकिन अशुभ मंगल क्या करेगा, अब हम इस पर भी आपके साथ चर्चा कर लेते हैं। मंगल यदि अशुभ होगा आठवें घर में तो जातक के जीवन में दुख तो आएगा ही आएगा। चोरी और अग्नि से जातक का धन नष्ट होगा, आंख का रोगी होगा, स्त्री की आयु कम कर देगा, स्त्री की अकाल मृत्यु करवा देगा। आठ वर्ष में जातक को कष्ट होता है, भाइयों के लिए अशुभ हो जाएगा मंगल, भाइयों से ही इस व्यक्ति का अपमान होने लगता है, छोटे भाई बहन ही अपमान करने लगते हैं और दूसरे के किसी स्त्री के साथ इसके नाजायज संबंध करवा देता है, पर स्त्रीरत हो जाता है। और यह व्यक्ति स्त्री को निर्वसन करके संभोग करने वाला होता है, ऐसा हमारे ज्योतिषी मत भी कहते हैं। और गुप्त रोगों से यह व्यक्ति ग्रसित रहेगा मंगल यदि अशुभ होगा तो। अब हम मंगल को अष्टम घर के बाद नवम घर में लेकर चलते हैं और देखते हैं नवम भाग्य भाव, धर्म भाव, पिता इत्यादि, दादा इत्यादि के, कुल इत्यादि के बातों का स्मरण करवाता है मंगल। नवे घर में मंगल निश्चित ही जातक को भाग्यशाली बनाएगा, अंतरराष्ट्रीय व्यापारी बनाएगा, स्वाभिमानी बनाएगा। युद्ध में कैसे लड़ा जाता है इस व्यक्ति को अच्छा आता है और युद्ध में विजयी भी होता है। युद्ध के सामान, अस्त्र शस्त्र बनाने वाला व्यापारी भी हो सकता है। ऐसा व्यक्ति स्वयं के भाग्य का निर्माण खुद अपने बल पर जातक करता है और अपनी आयु को लंबी जीता है। यदि मंगल शुभ है तो मंगल की शुभता को और अच्छा बढ़ाने के लिए हम अच्छे से अच्छा क्या कर सकते हैं, हम वीडियो के लास्ट में आपको यह चर्चा देंगे। हमने पूरा विषय आपके सामने सूत्रात्मक तरीके से प्रस्तुत करने के लिए नोटिस करके रखा है कि कहीं भटक ना जाऊं कोई विषय।
अगर मंगल नवे घर में है और अशुभ है तो आपके साथ ये घटनाएं घटेंगी, जैसे बदनामी, नास्तिकता, समाज में अपमानित, झगड़े लफड़े का भय, क्रोधी, पिता का विरोधी, पिता के लिए हानिकारक और कृषि कार्य में इस व्यक्ति की, किसानी में इस व्यक्ति की धनहानि होती है। अशुभ मंगल के लिए हम उपाय लास्ट में देंगे। अब मंगल को दसम घर में देखते हैं। दसम घर विशेष व्यापार, आकाश, ऊपरी शक्तियों का सामर्थ्य, पिता, ऊंचाइयां, बुलंदियां, व्यक्ति को साहसी बनाएगा मंगल दसम घर में। यदि होगा तो दसम घर में स्वतंत्र बनाएगा, स्वतंत्र और जोशीला बनाएगा जातक को। नेता, नायक, राजनीतिज्ञ, सफल मंत्री इत्यादि भी बनाता है। उच्च पद पर प्रतिष्ठा देता है, बहुत बड़ी जमीन जायदाद का स्वामी बनता है, कारखाने, फैक्ट्री इत्यादि का मालिक बनाता है, समाज में सम्मानित व्यक्ति होता है और नौकरी में यदि है तो उच्च पद, वरिष्ठ पद की प्राप्ति होती है, ऑफिसर होता है। जातक के पुत्र और भाई शुभ मंगल होगा तो जितने भाई होंगे जातक के उतने ही पुत्र भी होंगे। इतना विशिष्ट प्रकरण है इसमें। मंगल की शुभता को बढ़ाने के लिए लास्ट में हम उपाय की चर्चा करेंगे, लेकिन अशुभ मंगल अगर है तो आपके साथ क्या घटना घटती होगी? संतान विलंब से होगी, परिवारजनों की अल्प मृत्यु का योग होता है, खासतौर से पिता के लिए। सरकारी अधिकारियों से प्रायः झगड़े होते रहेंगे और झगड़े में धनहानि होती रहेगी। व्यापार में भी हानि करेगा। पैतृक संपत्ति में मां की आयु को, संतान को नष्ट करने वाला मंगल अशुभ परिणाम देगा तब, या संतान के साथ नहीं बनेगी। क्या उपाय करें, बात करेंगे बाद में। ग्यारहवें घर में मंगल, आमदनी के घर में मंगल, आमदनी घर में मंगल बैठेगा, शुभ होगा तो बड़े भाई बहनों से बहुत लाभ दिलाएगा। राज दरबार में यश कीर्ति, हम्म, व्यक्ति को लीडर टाइप का बनाता, राजनीतिक बनाता है, शुभ मित्रों से युक्त बनवाएगा, धनवान शत्रुओं को जीतने वाला बताता है। ऐसा मंगल जो ग्यारहवें घर में होता है तो जातक होता है, स्वयं के भाग्य का निर्माता होता है, जीवन की सभी सुख सुविधाओं से युक्त और व्यापार में निरंतर लाभ प्राप्त करवाएगा, सुखी जातक होता है। यदि मंगल शुभ करना है तो लास्ट में उपाय जरूर देखिएगा। अशुभ मंगल पैतृक धनहर्ता, संपत्ति का नष्ट करने वाला, कम संतान वाला, भाई तथा मामा के लिए अशुभ, मां की अल्पायु कर देगा, पिता का संबंधियों के साथ झगड़ा करवा देगा और बड़े भाई के लिए विनाशकारी, रोग का कारक, भाग्यहीन जातक हो जाता है। यदि मंगल अशुभ होगा ग्यारहवें घर में, तब शुभता के लिए उपाय हम चर्चा बाद में करेंगे। अब मंगल को हम बारहवें घर में देखते हैं। आपका मंगल शुभ होगा तो क्या परिणाम देगा? यदि आपका मंगल बारहवें घर में है और शुभ है तो परिवार अच्छा होगा, विदेश में रहना पड़ेगा, विदेश भ्रमण करना पड़ेगा, विदेश में सफलता मिलेगी, साहस बलवान व्यक्ति होगा, शत्रुओं पर विजय प्राप्त करेगा, परिवार में सबसे ज्यादा अग्रणी व्यक्ति होगा और बड़े भाई के धन के लिए लाभकारक होगा, धन ऐश्वर्यशाली होगा, बुजुर्गों की सेवा करने वाला मंगल होगा बारहवें घर में होगा तो। जातक दुर्बल लोगों की सहायता अवश्य करेगा बारहवें घर का मंगल। और जातक की स्त्री के सर्विस करने का योग होता है यदि शुभ मंगल है तो। अब अशुभ होगा तो आपके साथ क्या घटना घटती होगी, आइए देखते हैं। हर काम में विघ्न पड़ेगा, संतान कम होगी, पैतृक संपत्ति का विनाश, हानि होगी, षड्यंत्रकारी व्यक्ति होगा, बिजनेस में नुकसान, लॉस होगा, नेत्र का रोगी होगा जातक, जेल यात्रा का योग बनाएगा बारहवें घर का मंगल अशुभ होगा तो। अशुभ मंगल के लिए क्या किया जाए, क्या ना किया जाए, अब इस बात को हम समझते हैं। लास्ट में मैंने कहा था वीडियो के लास्ट में हम आपको उपायों की श्रृंखला में ले चलते हैं। यदि मंगल शुभ करना है, आपका मंगल शुभ है और शुभ करना चाहते हैं तो उसके लिए आप अब नोट करिए। देखिए, शुभ करने के लिए लाल रंग का मूंगा पहनना चाहिए अनामिका उंगली में, मंगलवार, मंगल की होरा में, मंगल नक्षत्र में। यदि और शुभ करना है तो अपने इष्ट देव, जिसको आप देवता मानते हो, अपना इष्ट मानते हो, सोने की मूर्ति बनाकर मंगलवार को अपने घर में स्थापित कर लीजिए। लाल रंग के वस्त्र मंगलवार को जरूर धारण करिए। घर में लाल रंग का गुलाब मंगलवार के दिन लगाइए। मंगलवार या मंगल नक्षत्रों से आरंभ करके 108 दिन तक मृगशाला, हालांकि मृगशाला वर्तमान में रखना अपराध है, परंतु कहीं मिल जाए तो थोड़ा सा अपने बिस्तर के नीचे रख लें, बहुत फायदा देगा। और जितने दिन 108 दिन आप मृगशाला पर सोएं, उतने दिन स्त्री का संग कतई न करें, मंगल शुभ हो जाएगा। अपने इष्ट देव को घर में ही 27 मंगलवार सिंदूर का तिलक करें।
मंगल शुभ करने के लिए। मंगलवार से आरंभ करके शुद्ध शहद का प्रयोग यानी आपको खाना चाहिए। कोशिश करें 108 दिन खाएं तो ज्यादा अच्छा है। ठीक। तांबे के बर्तन में एक लाल मिर्च, 27 दाने मसूर की दाल के दाने, 5 लाल गुलाब के फूल लेकर मंगलवार को घर के आंगन में दबाने से आपके घर का अमंगल नष्ट होगा, शुभता बढ़ेगी। ठीक है। लाल फूल अपने इष्ट देव को लगातार 27 मंगलवार अर्पण करना, ये आपके मंगल को शुभ बनाएगा। ठीक। मंगलवार को घर के चारों कोनों में लाल, खासतौर से पत्थर, चारों कोनों में लाल रंग का पत्थर लगाने से मंगल शुभ होगा। और 27 मंगलवार माथे पर केसर का तिलक अवश्य लगाएं। लाल रंग की बोतल में कांच की बोतल ले लो, उसमें पानी भर भर लो, 7 दिन तक धूप में रख दो, 7वें दिन उसको उठा लाओ। उस पानी से लगातार 27 मंगलवार अपने गुप्त अंग को धोइए। मंगल की शुभता आपको बल प्रदान कराएगी। तांबे का सिक्का अथवा तांबे का टुकड़ा जेब में रखिए। सोने की अंगूठी में मंगल यंत्र खुदवाकर मंगलवार अनामिका में धारण करना। मंगलवार को यात्रा प्रस्थान करने से पहले थोड़ा सा शहद खाकर जाएं। घर में अपने लाल रंग के रेडिश कलर में पर्दे लगाएं। लाल रंग का फर्श बनवाएं। घर में लाल रंग का फर्नीचर रखें। ठीक है। मंगल यंत्र धारण करें। शरीर पर तांबा अथवा सोना धारण करें। मंगल के दिन या नक्षत्रों में मंगल की वस्तुएं दान में कतई न ले किसी से। अब ये तो हो गया शुभता को बढ़ाने के लिए। अभी अशुभ क्या करें? पहली बात, शरीर पर धारण न करें सोना। कभी भी किसी से मंगल की वस्तु मंगलवार या मंगल नक्षत्र में दान न लें। मंगलवार को अपने इष्ट देव की सोने की या तांबे की मूर्ति बनाकर अपने धर्म स्थान पर रखें। गेहूं, मसूर की दाल के 7 दाने लाल पत्थर पर सिंदूर लगाकर तिलक करके सिंदूर का लाल पत्थर पर उनको लाल कपड़े में लपेटकर मंगलवार के दिन चलते पानी में बहा दें, अमंगल नष्ट होगा।
सत्ताईस मंगलवार भाई को मंगल की वस्तुएँ देना, यदि भाई ना हो तो फिर धर्म स्थान में दे देना। शराब सेवन न करें। सत्ताईस मंगलवार किसी अंगहीन व्यक्ति को मीठा भोजन कराएँ, अमंगल नष्ट होगा। झर घर के अंदर, ज़मीन के अंदर कोई चूल्हा या भट्टी या तंदूर इत्यादि अपने आँगन में, घर में ना इस्तेमाल करें। खास तौर से अपने बड़े भाई और गुरु के चरण स्पर्श मंगलवार, खास तौर से 27 मंगलवार ज़रूर करें। लाल रंग के वस्त्र बिल्कुल ना पहने जिनका मंगल अशुभ फल दे रहा है। तो केसर का तिलक बिल्कुल न लगाएँ। इष्ट के धर्म स्थान में इष्ट देव को 27 मंगलवार सिंदूर अर्पण करें। लाल रंग का जूता कई लोग पहन लेते हैं, जिनका मंगल अशुभ है बिल्कुल न पहने। ना ही सिंदूर का तिलक लगाएँ, सफ़ेद चंदन का तिलक लगा सकते हैं। पानी में बहते हुए लाल गुलाब का फूल डाल करके प्रातःकाल सूर्य का 108 दिन पानी देना चाहिए। हालाँकि बहता हुआ पानी कहाँ मिलेगा? आप अपने घर में ही किसी तांबे के बर्तन में जल रखो, उसमें गुलाब का फूल डालो। प्रातःकाल 108 दिन लगातार नियम से, मंगलवार से शुरू करके नियम से जल दो, विघ्न न पड़े, नहीं तो फिर दोबारा से करना पड़ेगा। ठीक है? घर का फर्श लाल रंग का नहीं रखना। यदि है आपके घर में लाल फर्श तो उसके ऊपर कतई आप नंगे पैर न चले, अपने पैरों में सॉक्स डाल लें। मंगलवार का व्रत करें। जौ के सात दाने लेकर गाय के मूत्र से सात बार धोकर लाल कपड़े में लपेटकर मंगलवार के दिन चलते पानी में बहाएँ। जौ के सात दाने लेकर, बहुत थोड़े हैं, उपाय ध्यानपूर्वक कर लीजिएगा और यकीन मानिए कि ये उपाय हैं जिनसे जातकों को लाभ दिलाया गया है। तो जिन लोगों का मंगल शुभ था उनके लिए उपाय मैंने आपको बताया, जिन लोगों का मंगल अशुभ है उनके लिए भी उपाय बताया। तो शुभ और अशुभ की दो श्रृंखलाएँ हैं। सबसे पहले मैंने लगातार आपको उन्नीस उपाय ऐसे बताए हैं जो शुभ मंगल के थे। उसके बाद फिर आपको उन्नीस के बाद करीब 21 उपाय ऐसे बताए हैं जो मंगल अशुभ के हैं। इन उपायों की श्रृंखला करके आप कमेंट करिएगा, आपको क्या इसका प्रतिफल मिला। ये वो उपाय हैं जो मैंने छुपाया नहीं है और लोगों को इसके माध्यम से बहुत लाभ प्राप्त हुआ, सो मैंने आपके सामने प्रस्तुत किया। यही रहा मंगल का वीडियो, आपके लिए बहुत लाभदायक है। शेयर करना, चाहे अपने पास सेव कर लेना, शेयर करेंगे तो फिर आपको और रिमाइंड होगा। लोगों का भला हो, अमंगल ना हो। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुर्भाग भवेत् की भावना के साथ लेते विदा। नमस्कार, जय श्री कृष्ण, प्रणाम।